उन्नीस सौ अठानवे में हिंदुस्तान के पांच धमाकों के मुकाबले में छह धमाके करके pakistan को, pakistan की तमाम इदारों के साथ मिलकर एक एटमी ताकत pakistan को बनाया।
ये कौम हम सब से पूछती है कि इसके बावजूद हम आज भी क्यों रेंग रहे हैं।
तो कैसे हो किटकैट्स? I hope अच्छे होगे, मैं भी अच्छी हूँ।
सुन के अच्छा लगा।
तो एक तरफ Shabaaz Sharif से I am F घुटने टिकवाकर लकीरें खिंचवा रहा है, नाक से पता नहीं कहाँ कहाँ से, लेकिन फिर भी Shabaaz Sharif के बोल बच्चन तो देखो,
तू समझा।
रस्सी जल गई पर बल नहीं गया।
तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
चलो चलो चलो।
उन्नीस सौ अठानवे में हिंदुस्तान के पांच धमाकों के मुकाबले में छह धमाके करके pakistan को, pakistan की तमाम इदारों के साथ मिलकर एक एटमी ताकत pakistan को बनाया।
अबे साले,
खाने को रोटी नहीं लेकिन लेंगे कश्मीर।
तुम चुल्लू भर पानी में जाके डूब के मर जाओ।
महंगाई इतनी चरम सीमा पर है कि इंसान जिंदा रहना तो दूर की बात, मर भी नहीं सकता।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
पिचहत्तर साल पहले इस्लाम के नाम पे बने मुल्क के आज हालात बद से बदतर हुए।
हुकूमत ने मरने पर भी टैक्स लगा दिया, जाएं तो जाएं कहाँ, अवाम फट पड़े।
कबर का खर्चा भी आता है चालीस पचास हजार रुपए।
क्या बात कर रहे हैं?
कब्र पुख्ता करने आए थे ये लोग, चालीस हजार से पचास हजार तक डिमांड कर रहे पैसों के।
इतनी लग्जरी कबर, एसी वैसी होता है क्या?
Very good question, but your question hurt me. It's paining me.
इसमें तो कोई दो राय नहीं, एक बच्चा भी बताएगा कि pakistan अल्लाह ताला के फज़ल करम से एक, एक न्यूक्लियर ताकत है।
अच्छी मेरा
न्यूक्लियर पावर, न्यूक्लियर ताकत, इस न्यूक्लियर पावर ताकत को अपने पिछवाड़े में डाल के डॉलर बना सकते हो क्या?
नहीं।
मैं तो इसको हल्के में ले रही थी यार, ये तो इतना जहर उगल रहा है। कल परसों बोल रहा था हम भारत के साथ पीस टॉक करना चाहते हैं, ये पीस टॉक है इनकी।
We have learned our lesson.
झूठ बोलो।
And we want to live in peace with India.
बार बार झूठ बोलो।
My message to the Indian leadership and Prime Minister Modi is that let's sit down on the table and have serious and sincere talks.
पचास बार बोल रहे हैं, राजनीति से दूर रहना चाहिए।
और आज बोल रहा है हम न्यूक्लियर पावर है।
और हिंदुस्तान हमारी तरफ मैली आंख से नहीं देख सकता। अल्लाह ताला के फज़ल करम से उनकी मैली आंख निकाल कर पांव तले रोंदने की pakistan के पास ताकत है।
लेकिन नहीं।
बे हलवा है क्या?
प्यारे बच्चों, जो कुछ करना था कर लो, अब्बू आ रहे हैं।
तेरा बाप आया।
कान खोल करके सुन लीजिए, अगर सीमाओं को पार करोगे तो ये मोदी है, लेने के देने पड़ जाएंगे।
चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू।
नरेंद्र मोदी ने
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
मुझे बवासीर।
दो हज़ार उन्नीस अगस्त में जो कश्मीर का एक स्पेशल स्टेटस था उसको भी छीन लिया।
मजा नहीं आ रहा है।
और कश्मीर, पूरे कश्मीर को जेल बना दिया।
क्या तकलीफ है इनको?
शुक्र मनाओ कि मोदी जी हैं।
अच्छा।
अगर योगी जी आ गए ना तो pakistan का नामो निशान मिटा देंगे।
फोड़ ही डालूंगा।
बुलडोजर फिरा देंगे। इसलिए Shabaaz Sharif औकात में रहा करो।
ठीक है, समझ गया।
कि आज मैं उस मुकाम पे खड़ा हूँ जिसे हजरत कायदे आजम ने कहा था, कश्मीर pakistan की शहरग है।
क्या बोला तूने?
इंशाअल्लाह कश्मीर जरूर बनेगा pakistan.
औकात मेरे
सपने देखो, कश्मीर बनेगा pakistan. पहले जो तेरे पास pakistan है उसको तो बचा के रख ले।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
एक एक जुल्म का हिसाब इस तरह लिया जाएगा कि कश्मीर के अंदर इस, इस, इस,
अरे कहना क्या चाहते हो?
इस राय से वो वहां पर आजादी हासिल होगी।
मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे।
फिर ये जो कश्मीर है और वो जो मकबूजा कश्मीर है वो एक दिन आजाद होगा और दुनिया देखेगी।
मेरी मौत का तमाशा।
आजा बेटा, मैं दूंगा तेरे को कश्मीर। तेरे टकले का तबला नहीं बजाया ना तो मेरा नाम किट्टू राव नहीं। तबला बजाऊंगा मैं ऐसे ऐसे करके। ये बात कर रहा है Shabaaz Sharif कश्मीर लेने की। एक बार पीओ के वालों का धरना और प्रदर्शन तो देख लो, वो तुम्हारे लिए क्या बोल रहे हो, क्या सोच रखते हैं।
लकड़ी हमारी, कब्जा तुम्हारा, असेंबली हमारी, कब्जा तुम्हारा।
जो हमारे इस हेडर वजीर आजम ने ये जो ड्रामा रचाया कि इतवार वाले दिन हमारे बच्चों को बुलाकर, शायद वो ये चीज़ समझते हूँ कि हम ये चीज़ करवा के या इस तरह के ड्रामे रचा के तो कोई हम इलाके pakistan की वफादारी करेंगे। हम इलाके pakistan की वफादारी को जूते की नोक पर रखते हैं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
Shabaaz Sharif एक बात बताना, I am F ने तुम्हें क्या बोला?
ये बातें जुबान पे नहीं लाई जा सकती,
नजर लग जाती है।
हमें अपने गरेबानों में झांकना होगा।
मगर क्यों? मैं रेडीमेड भिखारी लगता है।
pakistan को माशी तौर पर मजबूत करना पड़ेगा।
अच्छा,
इंशाअल्लाह ये भिखारीपन और ये कशकोल को तोड़ेंगे।
नेवर।
pakistan को अल्लाह ताला ने इसलिए बनाया था कि वो दुनिया को लीड करे।
अरे बाबा! pakistan को इसलिए बनाया था कि पूरी दुनिया से भीख मांगे।
भाई आपका नॉलेज तो कमाल का।
जैसा कि पता है pakistan में आटा तो है नहीं, लेकिन Shabaaz Sharif ने रोटी का इंतजाम कर लिया है। हजार साल तक ये घास खाएंगे। चलो गधे हो क्या?
हाँ भाई हाँ,
हम गधे।
हजार साल हम घास खाएंगे लेकिन कश्मीर को आजाद कराएंगे।
आप जो बोल रहे हो बहस के लिए, सुनने के लिए अच्छा है, लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है।
जिस हिसाब से तुम फूट रहे हो ना, मुझे नहीं लगता pakistan में घास भी उगेगी।
सही बात है।
अब Shabaaz Sharif की थोड़ी दावत देने के स्टाइल देखते।
चलो भाई,
दावत देता हूँ कि आपको बहुत माली चैलेंजेस हैं इस वक्त।
ऐसे रोंदू तरीके से दावत कौन देता है यार, थोड़ी माली हालत है।
रुक जा रुक जा।
पी ओ के के प्राइम मिनिस्टर को भाई दावत पर बुला रहा है या भीख मांगने के लिए बुला रहा है कि उसको दावत पे बुलाकर फिर थोड़ी भीख मांग लूंगा।
कोई तरीका है भीख मांगने का?
मेरे कश्मीरी भाई बैठे हैं, ऑनरेबल मेंबर्स बैठे हैं, अगर हम समीम कल्ब से ये फैसला कर लें कि हमने कश्मीर को आज़ादी दिलानी है तो खुदा गवाह है कि अल्लाह ताला इसमें आगे बढ़ के हमारी मदद करेंगे और कश्मीरियों को उनका हक मिलेगा। मैं समझता हूं कि ये जुल्म ज्यादा देर नहीं चल सकेगा। जिस तरह लाखों मुसलमानों को जुल्म का निशाना बनाया गया, हजारों लाखों लोग शहीद कर दिए गए।
इतना बोरिंग भाषण दे रहा है, बोल रहा है हम कश्मीर लेंगे, उसका जुल्म का बदला लेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, तो उस जज्बे के साथ तो बोले मेरे भाई, लेकिन नहीं, डर साफ दिख रखा है जैसे पिछवाड़े में I am F का डंडा घुसा हो।
ये बढ़िया था गुरु।
I am F का वफ्द हर एक एक धेले की जो सब्सिडी है उसको देख रहा है।
इतनी मरी आवाज में बोल रहा है, सामने बैठी पब्लिक का मुंह देखो यार, जैसे ऐसे बोल रही है पक चुके हैं यार पिचहत्तर साल से ये सब सुन सुन के, भग यहाँ से।
ज़ाहिरी तौर पर ये लगता है कि कश्मीर का मसला दब गया है, उसके ऊपर अब दुनिया ज्यादा बात नहीं करती।
कश्मीर का नाम तुम्हारे मुंह से अच्छा नहीं लगता, तुम्हारे मुंह से कटोरा, भीख ये सब अच्छी लगती है। ओके
ओके।
तो आपके क्या थॉट्स हैं इस वीडियो के बारे में वो कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। साथ ही कोई पॉइंट रह गया हो जहां मैं नहीं बोल पाई और आपका खून खोल रहा हो, Shabaaz Sharif को गाली देने का मन कर रहा हो, तो comment में धड़ाधड़ आने दो यार। तो बस आप अपना ख्याल रखिए। Love you my Kit Kats.